नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स वैकेंसीज एक बार फिर से यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई। रिक्रूटमेंट ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका है। अलग अलग वेरियस पोस्ट इसमें यहाँ पे शामिल की जा रही। जी हाँ दोस्तों, बताना चाहता हूँ इसमें STAFF NURSE के लिए यहाँ पे vacancy है। Bsc और Gnm Nursing कैंडिडेट्स बिल्कुल यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ lab technician, pharmacist, office assistant और भी स्वास्थ्य विभाग के अन्य पद इसमें आप पे शामिल कर लिए गए। नंबर ऑफ पोस्ट इसमें आप पे डिस्कस करते हैं तो आप सभी को बताना चाहता हूँ 20 प्लस vacancy ये रहने वाली है। ये दोस्तों All india vacancy है। आप किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से ऑल इंडिया कैंडिडेट बिल्कुल इस vacancy को अप्लाई कर पाएंगे। और इसमें मेल कैंडिडेट भी अप्लाई करें, फीमेल कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आप लोग हेडिंग पढ़ें, ये जो vacancy यहाँ पे जो रिलीज़ हुई लिखा है Swami Vivekananda National Institute of Rehabilitation Training and Research, और ये जो Ministry of Social Justice and Empowerment Government of India, तो सेंट्रल गवर्नमेंट का ये रिक्रूटमेंट रहेगा। केंद्र सरकार के तहत ये vacancy आप लोगों के लिए रहने वाली है। पूरी जानकारी वीडियो में कवर करेंगे, तो चलिए बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सीधे से बढ़ते हैं vacancy टेबल की ओर। तो देखिए सबसे पहले Nursing की vacancy की जानकारी को आप पे डिस्कस करते हैं। तो STAFF NURSE की पोस्ट है कंसल्टेंट के तौर पे, पाँच पद इसमें आप पे शामिल कर लिए गए। सौ बेडेड जो एनेक्स बिल्डिंग है कंसल्टेंसी, तो इसके तहत ये पाँच पद हैं STAFF NURSE के। तीस साल उम्र यहाँ पे रखी गई, पैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ, तो बेहतरीन सैलरी पैकेज आप लोगों को इसमें आप पे दिया जाएगा। अब Bsc Nursing यदि आपके पास है बिल्कुल अप्लाई करें। यदि आपके पास डिप्लोमा है Gnm का, आप लोग भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी राज्य का, किसी भी स्टेट का Nursing काउंसिल में आपको रजिस्ट्रेशन भी चाहिए। और यदि आपके पास पोस्ट बेसिक डिप्लोमा है ऑर्थोपेडिक या फिर रिहैब Nursing में तो अच्छी बात है, नहीं भी है तो भी बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। डिज़ायरेबल बोला गया है, कंपलसरी नहीं बोला गया है। इसके बाद बात करते हैं जो अगली पोस्ट है वो रहेगी लैब टेक्नीशियन की। तो देखिए नाइन्थ नंबर की जो पोस्ट है ये रहने वाली है Lab technician की, यहाँ पे लिखा भी हुआ है। एक पद इसमें शामिल किया गया, पच्चीस हज़ार रुपये यहाँ पे सैलरी है। मैट्रिक दसवीं कक्षा पास हो, लैब टेक्नीशियन का कोर्स और तीन साल का एक्सपीरियंस लैब टेक्नीशियन का आपके पास यहाँ पे ये रहना चाहिए। बात करते हैं जो अगली पोस्ट है वो रहेगी Pharmacist की। तो इसी के ऊपर देखिए Pharmacist की vacancy है, दो पद इसमें शामिल कर लिए गए। मैट्रिक पास हो और डिप्लोमा फार्मेसी में है, बिल्कुल अप्लाई कर दें। तीन साल का रेलेवेंट एक्सपीरियंस चाहिए Pharmacist का और पच्चीस हज़ार रुपये इसमें आपको पर मंथ बेसिस पे सैलरी मिलेगी। इसमें दोस्तों देखिए फिजियोथेरेपिस्ट की पोस्ट भी इसमें यहाँ पे आ चुकी है। देखिए लिखा है फिजियोथेरेपी, तो एक पद इसमें पैंतीस हज़ार रुपये सैलरी है। बीपीटी कोर्स इसमें आप लोगों से मांगा जा रहा दो साल के एक्सपीरियंस के साथ। यदि मास्टर्स है तो भी अप्लाई कर दें, मास्टर्स नहीं भी है तो भी अप्लाई कर पाएंगे। डिजायरेबल बोला गया, कंपलसरी नहीं बोला गया। तो bachelor degree BPT candidate simply इसमें आप लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। इसमें radiographer की vacancy भी आ चुकी है, तो radiographer की एक पोस्ट है, तीस हज़ार रुपये सैलरी है। मैट्रिक दसवीं कक्षा पास हो, तीन साल का डिप्लोमा कोर्स रेडियोग्राफी का मांगा जा रहा है, एक साल के एक्सपीरियंस के साथ। और एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है, नहीं भी है तो भी बिल्कुल आप लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों देखिए प्रोस्थेटिक एंड ऑर्थेटिक यहाँ पे जो है पोस्ट यहाँ पे आ चुकी है, एक पद है, पैंतीस हज़ार रुपये सैलरी है, डिग्री मांगी जा रही है इसी फील्ड के अंतर्गत चार साल के एक्सपीरियंस के साथ। और इसके अतिरिक्त यहाँ पे देखिए ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट, तो ये पोस्ट भी आ चुकी है, एक पद इसमें पैंतीस हज़ार रुपये सैलरी है। B O T means bachelor degree in occupational therapy, ये कैंडिडेट्स अप्लाई करें दो साल के एक्सपीरियंस के साथ। मास्टर्स हैं तो भी अप्लाई कर पाएंगे, नहीं भी है तो भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर दें। इसके साथ साथ मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट है तो इसमें M B B S doctors यहाँ पे अप्लाई करें, एम डी ये सब है तो बिल्कुल आप लोग आवेदन करें। एम बी बी एस यहाँ पे जो डॉक्टर्स हैं अस्सी हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी, छः पद हैं। कंसल्टेंट की जो पोस्ट है लीगल के तहत एक पद इसमें है, बावन हज़ार रुपये सैलरी। और एल एल बी या फिर एल एल एम है तो बिल्कुल आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सभी पोस्ट के बारे में जानकारी दी। अब हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं कि किस तरीके से आपको अप्लाई करना है और अप्लाई करने की लास्ट डेट यहाँ पे क्या रहेगी। तो देखिए लिखा है इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स में अप्लाई ऑनलाइन, तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म इसमें आपको फिल करना है। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट रहने वाली है, इसके थ्रू जो है आप लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग यहाँ पे फिल कर दें। और दोस्तों इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करने के लिए आपको देखिए लास्ट डेट बता दी गई है तेरह अप्रैल 2023। तो इस डेट तक जो है आप लोगों का आवेदन ऑनलाइन मोड में आपका ये हो जाना चाहिए। कंप्लीट जो ऑनलाइन फॉर्म जो आपका जनरेट होगा वो आपको भेजना है डॉक्यूमेंट्स के साथ, तो ये इस एड्रेस पे आपको अपना आवेदन भी भेजना होगा। मीन्स ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में आप लोगों को अपना यहाँ पे अप्लाई करना होगा। और ऑफलाइन मीन्स जो आप लोग डाक के माध्यम से भेजेंगे तो 28 अप्रैल 2023 तो जो है आपको एप्लीकेशन को सेंड करने की ये लास्ट डेट रहने वाली है। ये पूरा एड्रेस आपको यहाँ पे दे दिया गया। तो देखिए ऑनलाइन की लास्ट डेट अलग है, ऑफलाइन की लास्ट डेट अलग है, तो दोनों में आपको कन्फ्यूज़न में नहीं रहना है, दोनों डेट्स यहाँ पे अलग अलग रहेंगी। जो भी आपका एनवेलप है आप लोगों को कुछ इस तरीके से मेंशन करना होगा कि किस पोस्ट के लिए आप लोग अप्लाई कर रहे हैं। एनवेलप के ऊपर, लिफाफे के ऊपर ये आपको लिखना होगा। इसके बाद आपको सिलेक्शन का प्रोसीजर आपको बता दिया गया। सीरियल नंबर यहाँ पे लिखा है नंबर टू टू टेन, तो दो से लेकर दस तक जितनी भी पोस्ट हैं ये प्रोसेस अपनाया जाएगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जाएंगे एट्टी परसेंट, डिजायरेबल क्वालिफिकेशन से दस परसेंट किया जाएगा। एक्सपीरियंस है तो इसका भी बेनिफिट आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो दोस्तों vacancy की जो भी इन्फॉर्मेशन थी मैंने इसमें यहाँ पे कवर की। Staff nurse, lab technician, pharmacist और भी इसमें स्वास्थ्य विभाग के सभी पद इसमें यहाँ पे शामिल कर लिए गए। और यदि आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो बिल्कुल आप लोग इस vacancy को अप्लाई कर पाएंगे। और दोस्तों इसमें दो पोस्ट और रह गई हैं ऑफिस असिस्टेंट की। तो देखिए ऑफिस असिस्टेंट का एक पद है, ट्वेल्थ क्लास सिंपल इसमें आपको पास यहाँ पे होना चाहिए, दो साल के एक्सपीरियंस के साथ टाइपिंग आपको आनी चाहिए। और M T S multitasking staff ये पोस्ट भी आ चुकी है, इसमें चार पद हैं। इसमें सिर्फ दसवीं कक्षा पास हो और एक साल का ड्रेसिंग का कोर्स हो और फर्स्ट एड की नॉलेज आपको यहाँ पे होना चाहिए। तो ये पोस्ट भी इसमें यहाँ पे शामिल की गई।
तो ये अपडेट कैसा लगा आप जरूर बताएं। इन्फॉर्मेशन vacancy की मिली है तो आप चाहें तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी वीडियो के नीचे जाके। Thank you so much, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।